Hello everyone, welcome to Triple S. I am Babar, your GS faculty at Triple S. This is part four Indian economy MCQ series, जिसके अंदर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं और कुछ अलग से मेरे द्वारा बनाए हुए क्वेश्चंस हैं जो आपको आने वाले एग्जाम में, आपके जो भी एग्जाम है जहां पर भी Indian Economy को आपके सिलेबस में ऐड किया हुआ है, वहां पर ये सीरीज़ आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी। ओके, तो अभी तक चालीस क्वेश्चंस हम इसके ऊपर डिस्कस कर चुके हैं। टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस हैं जो हमने डिस्कस करने हैं। आज टोटल पचास क्वेश्चन हो जाएंगे। उसके बाद दो लेक्चर्स मैंने कहा था दो ही आ जाएंगे तीस तीस के सेट के, लेकिन अभी दो और आ जाएंगे पच्चीस पच्चीस के सेट के वो क्वेश्चन होंगे। ओके, और उसके बाद हम बाकी कंपोनेंट्स पे जाएंगे, बाकी कंपोनेंट्स को भी हम कवर करेंगे। फाइन। तो आगे बढ़ने से पहले मुझे काफ़ी एस्पिरेंट्स ने इंस्टाग्राम पे, क्योंकि ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है जो मैंने बताया था, यहाँ पे मुझे मैसेजेस किए थे और मुझे कहा था कि थोड़ा सा हमें और भी दीजिए किस तरह से आप बैचेज़ के अंदर क्लासेस को कंडक्ट करवाते हैं। ओके, तो वहाँ पे मैंने उनको थोड़ा सा बता दिया था, लेकिन बाकी एस्पिरेंट्स के लिए भी मैं यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों को आइडिया देता हूँ कि ये प्ले स्टोर के ऊपर आपको हमारी ऐप TRIPLE S के नाम से आसानी से मिल जाएगी। फाइन। तो ऐप डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पे हमने बहुत सारे बैचेस शुरू किए JKSSB के। आपका सब इंस्पेक्टर का बैच शुरू हो चुका है, CONSTABLE का बैच शुरू हो चुका है, Naib Tehsildar का बैच शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर क्लासेस को किस तरह से कंडक्ट करवाया जाता है, क्लासेस को हम लाइव कंडक्ट करते हैं। ओके, जो भी क्लासेस होती हैं वो लाइव क्लासेस ली जाती हैं। यहाँ पे जनरल स्टडीज़ का जो पोर्शन है वो मेरे द्वारा कवर करवाया जाता है। जैसे Indian Economy की बात करें तो Indian Economy जब हमने शुरू की थी तो इसको बिल्कुल बेसिक से शुरू किया था, बिल्कुल बेसिक से शुरू किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे हम सभी एस्पिरेंट्स को लेकर चलते हैं। कोई एस्पिरेंट मेडिकल बैकग्राउंड से होता है, किसी का बैकग्राउंड इंजीनियरिंग का होता है, तो सभी बच्चों को लेकर चलते हैं, इसलिए बेसिक से शुरू किया था। कई दिनों तक बिल्कुल बेसिक economy की सीरीज शुरू की थी। यहाँ पर बिल्कुल बेसिक चीज़, economy क्या होती है, economy की क्या टाइप्स हैं, इकोनॉमिक्स क्या है, इकोनॉमिक्स की क्या टाइप्स हैं, ओके, गुड्स क्या होती हैं, गुड्स की टाइप्स क्या होती हैं, सर्विसेज क्या होती हैं, कैपिटल क्या होता है, कैपिटल की टाइप्स क्या होती हैं, ये बिल्कुल बेसिक बेसिक चीज़ें हमने कवर करवाई थी। ओके, डिमांड, सप्लाई, हर एक चीज़ से पहले ही एस्पिरेंट्स को फैमिलियर करवाया था। और उसके बाद हम हमारे मेन स्ट्रीम के जो टॉपिक्स आते हैं Indian Economy के, वो हमने शुरू किए। कोई भी क्लास एक घंटे से नीचे नहीं, आप देख सकते हैं एक चालीस तक क्लास गई है। यहाँ पे लाइव क्लास होती है, बच्चों के जो भी डाउट होते हैं वो लाइव वहीं पे एड्रेस करवाए जाते हैं। प्रॉपर डिस्कशन होती है हर एक टॉपिक के ऊपर, प्रॉपर एनालिसिस होता है हर टॉपिक का। तो जो भी क्लास के अंदर पढ़ाया जाता है वो नोट्स सेंड किए जाते हैं, उसके बाद अलग से हैंड रिटन नोट्स भी प्रोवाइड करवाए जाते हैं। टॉपिक कंप्लीट होने के बाद, जो भी टॉपिक कंप्लीट होगा वो टॉपिक कंप्लीट होने के बाद उसके ऊपर प्रीवियस ईयर जितने भी क्वेश्चंस एग्जाम में, अलग-अलग एग्जाम में, SSC, CGL, railway, banking, JKSSB, हर एक जगह जो भी एग्ज़ाम में, इन अलग अलग एग्ज़ाम में उस टॉपिक के ऊपर क्वेश्चंस पूछे गए हैं, लगभग पिछले दस साल के क्वेश्चन वहाँ पर डिस्कस किए जाते हैं। ओके, तो इस तरह से एक होलिस्टिक वे में, एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव वे में बच्चों को प्रिपेयर करवाया जा रहा है अलग अलग एग्जाम्स में। तो बहुत आसान है, आपको प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करनी है, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइजेस में ये आपको मिल रहे हैं, डिस्काउंट भी चल रहा है अभी, तो आपको बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में ये कोर्स मिल जाएंगे। ओके, तो एक बार चेक कर लीजिएगा। आज का टॉपिक शुरू करते हैं। ये पार्ट फोर होने वाला है, जिसके अंदर हम आज टोटल दस ही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ताकि पचास क्वेश्चन जो है ये कंप्लीट हो जाए और पचास आगे आने वाली दो वीडियोस में हम कंप्लीट करेंगे। तो नीचे लाइव चैट सेक्शन के अंदर आप लोग जवाब दीजिएगा। Question number forty one, question number forty one, what option does the central government not include in the development expenditure. सरकार क्या काम करती है? सरकार जब बजट बनाती है तो बजट के अंदर जो होती है बेसिकली दो चीज़ें होती है। बजट के अंदर बेसिकली दो चीज़ें होती है, पैसा कहाँ से आएगा, ठीक है, रेवेन्यू, ओके, कहाँ से आएगा, और दूसरा होता है पैसा कहाँ जाएगा, एक्सपेंडिचर, खर्चा कहाँ करना है। ओके, तो इस एक्सपेंडिचर में एक कैटेगरी होती है डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर। कौन सी होती है? डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर, कि जो हमने डेवलपमेंट के ऊपर खर्चा करना है। ओके, जैसे कि सड़कें बनानी है, जैसे कि हॉस्पिटल बनाने हैं, कॉलेजेस बनाने हैं, तो ये डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर होता है। तो यही यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि इनमें से नीचे जो दिए गए ऑप्शन हैं, इनमें से जो आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट है, यूनियन गवर्नमेंट है, वो डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर में इनमें से कौन सी चीज़ को इंक्लूड नहीं करती है। तो अगर आपने ये चीज़ पढ़ी भी नहीं है फिर भी कॉमन सेंस से आप इसका जवाब दे सकते हैं। क्वेश्चन मैंने इसीलिए यहाँ पे ऐड किया था ताकि आप अपनी थोड़ी कॉमन सेंस नॉलेज को भी चेक कर सके। तो इनमें से कौन सी चीज़ डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर के अंदर नहीं होगी। ओके, ग्रांट जो स्टेट को दी जाती है, अब स्टेट्स को जो ग्रांट दी जाती है वो किस लिए दी जाती है? वो इसीलिए दी जाती है ताकि वो डेवलपमेंट कर सके, तो ये डेवलपमेंट के पर्पज से ही दी जाती है। तो जो एक्सपेंडिचर सोशल और कम्युनिटी सर्विसेज के ऊपर किया जाता है वो भी इसलिए ही किया जाता है ताकि उन कम्युनिटीज़ का डेवलपमेंट हो सके। ओके, तो ये भी जो है किसके अंदर आ जाएगा? ये भी डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर के अंदर आ जाएगा। एक्सपेंडिचर ऑफ इकोनॉमिक सर्विसेज, तो इकोनॉमिक सर्विसेज के ऊपर भी आप जो एक्सपेंडिचर कर रहे हो तो वो भी किसके अंदर चला जाएगा? वो भी आपका डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर में ही चला जाएगा। फाइन, तो ये तीनों डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर में जा रहे हैं। बात आती है डिफेंस, तो जब आप डिफेंस के ऊपर खर्चा कर रहे हो तो डिफेंस के ऊपर खर्चा कर रहे हो वो किसमें? वो डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर में नहीं चला जाएगा, वो आपके डिफेंस एक्सपेंडिचर में अलग से चला जाएगा। मैंने आपको बताया भी था जब हम फाइव ईयर प्लान्स पढ़ रहे थे तो हमारे यहाँ एक प्रॉब्लम चल रही थी कि हम डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर और डिफेंस एक्सपेंडिचर के बीच में एक बैलेंस मेंटेन नहीं कर पा रहे थे। हमारा जब चाइनीज़ एग्रेशन हमने देखा, जब पाकिस्तान के साथ जब बांग्लादेश वॉर शुरू हुई, तो हमने देखा हमारे साथ प्रॉब्लम क्या हो रही थी। प्रॉब्लम ये हो रही थी कि हमारा जो बजट था, जब हम बजट बना रहे थे तो बजट में जब एक्सटर्नल एग्रेशन हमें फेस करना पड़ा, कंट्री को एक्सटर्नल एग्रेशन फेस करना पड़ा, तो उस वक्त जो एलोकेशन था मनी का वो जो है वो फंड डाइवर्जन होने लगा। फंड डाइवर्जन किस तरफ चला गया, हमारा डिफेंस में लगा जाना, क्योंकि अचानक से सडन एग्रेशन हमें देखने पड़ा, हमने ऑलरेडी प्रिपेयर नहीं किया था कि डिफेंस के लिए इतना करेंगे। ओके, तो ये प्रॉब्लम थी, इसलिए हम क्या काम करते हैं, डिफेंस के लिए अलग से एक्सपेंडिचर पहले ही सेट करके रखते कि डिफेंस के ऊपर हमें इतना खर्चा करना है। फाइन, तो डिफेंस एक्सपेंडिचर अलग है, डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर अलग है। तो इन्होंने यही पूछा था कि नॉट इंक्लूडेड, जो डिफेंस एक्सपेंडिचर में नहीं जाएगा तो वो कौन सा होगा, वो आपका, सॉरी, जो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर में नहीं जाएगा तो वो कौन सा होगा, वो आपका डिफेंस एक्सपेंडिचर होगा। क्लियर है, बहुत आसान सी चीज़ थी, एक बार फिर से रिपीट करता हूँ। क्वेश्चन था कि इनमें से कौन सा, नीचे दिए गए चार ऑप्शन में से कौन सी चीज़ है जो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर में नहीं आएगी। ओके, तो इसका एक झटके में देखकर ही आप आइडिया लगा सकते हैं कि डिफेंस एक्सपेंडिचर है, डिफेंस एक्सपेंडिचर अलग होता है, डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर अलग होता है। Okay, question number 42, which of the following defines depreciation. तो बहुत आसान है, डेप्रिसिएशन इनमें से क्या है, destruction of a plant in a fire accident. अगर कोई प्लांट है, कोई प्लांट सेटअप किया था, प्लांट का मतलब कोई पौधा नहीं है, प्लांट का मतलब यहाँ पे कोई फैक्ट्री समझो। ओके, कोई प्लांट सेटअप किया था, उसको आग लग गई, क्या वो डेप्रिसिएशन में आएगा? Loss of equipments over time due to wear and tear over the period of time, क्या over the period of time जो आराम आराम से चीज़ों का वेयर एंड टेयर होता है, जो एसेट्स की वैल्यू लूज होती है, उसको हम कहते हैं डेप्रिसिएशन। तो ऑप्शन बी जो है आपका ये सही जवाब होगा। ठीक है, क्लियर। उसके बाद question number 43, if RBI reduces cash reserve ratio. कल मैंने क्लास में बहुत ही इलाबरेट वे में इन चीज़ों को फिर से डिस्कस किया था। कैश रिजर्व रेशो क्या होता है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो क्या होता है, बैंक रेट क्या होता है, रेपो रेट क्या होता है, ये सारी चीज़ें डिस्कस की थी जब मैं इन्फ्लेशन पढ़ा रहा था। हालांकि इन्फ्लेशन में ये पढ़ाने जाने वाली चीज़ नहीं है, ये आगे जब मॉनेटरी पॉलिसी पढ़ते हैं वहाँ पे इनको डिटेल में पढ़ाया जाता है। बट मैंने इन्फ्लेशन में भी, क्योंकि हमने कल क्या टॉपिक शुरू किया था कि किस तरह से डिमांड पुल इन्फ्लेशन को, डिमांड पुल इन्फ्लेशन को किस तरह से कम करना है, उसका बेस्ट तरीका ये था कि लोगों से पैसा छीन लो, लोगों के हाथों में पैसा कम कर दो, मार्केट में लिक्विडिटी कम करनी है। ओके, तो लिक्विडिटी कम करने के लिए मैंने आपको क्या बताया, सीआरआर कम करना है, एसएलआर कम करना है, repo rate, reverse repo rate, bank rate, इन सबको क्या कर दो, इन सबको कम कर दो। जब ये कम हो जाएंगे तो मार्केट में क्या हो जाएगी, मार्केट में लिक्विडिटी, लिक्विडिटी क्या हो जाएगी, लिक्विडिटी बढ़ जाएगी। अगर मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ जाएगी तो उससे क्या हो जाएगा, उससे इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। लेकिन इन्फ्लेशन को अगर कम करना है तो इन सबको बढ़ा दो, सीआरआर को बढ़ा दो, एसएलआर को बढ़ा दो, रेपो रेट को बढ़ा दो, रिवर्स रेपो रेट को बढ़ा दो, बैंक रेट को बढ़ा दो। ओके, क्योंकि इनका लिक्विडिटी के साथ क्या है, इनवर्स रिलेशन है, इनवर्स रिलेशन है। ओके, तो यही बता रहा है कि अगर आरबीआई कैश रिजर्व रेशो को रिड्यूस करेगी, कम करेगी, तो क्रेडिट क्रिएशन के ऊपर क्या होगा? सिंपल सा मतलब है कि पैसे के साथ क्या होगा? क्या पैसे पर, पर मार्केट में जो पैसा है उसके ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं होगा? गलत जवाब है। इट विल डिक्रीज, तो जो क्रेडिट क्रिएशन मार्केट में हो रही है, जो क्रेडिट क्रिएशन मार्केट में हो रही है वो क्या होगी? वो भी डिक्रीज होगी? बिल्कुल नहीं, ठीक है। उसके बाद क्या होगा? इट विल इंक्रीज, ये इंक्रीज होगी, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो भी आपका सी आर आर है, मान लो सी आर आर है, आपका एस एल आर है, आपका रेपो रेट है, इनका लिक्विडिटी के साथ कैसा रिलेशन है? इनका लिक्विडिटी के साथ इनवर्स रिलेशन है, लिक्विडिटी के साथ इनवर्स रिलेशन है। इसका मतलब है जब आप इनको यहाँ पे रिड्यूस किया है ना, जब आप इनको रिड्यूस करोगे तो लिक्विडिटी, क्रेडिट क्रिएशन, पैसा मार्केट में क्या हो जाएगा, वो इंक्रीज हो जाएगा। ब्रीफली थोड़ा सा इनके बारे में समझा देता हूँ, ये है क्या सी आर आर। देखो सी आर आर और एस एल आर दो चीज़ें होती हैं, दो रिजर्व होते हैं। आप बैंक के पास पैसा रखते हो, अब बैंक क्या है, बैंक उस सारे के सारे पैसे को लोन में तो नहीं देगा। अगर बैंक सारे के सारे पैसे को लोन में देगा तो आपके पास जब आपको जाना होगा, पैसे निकालने होंगे बैंक से, तो आप कैसे निकालोगे? बैंक ने तो सारा का सारा लोन में दिया है। आई बात समझ? तो बैंक ऐसा ना करे, बैंक ऐसा ना करे, बैंक खुद डिफॉल्ट ना हो जाए, इसके लिए आरबीआई ने कुछ रूल सेट किए। आरबीआई ने उनको बताया कि आपको कुछ अमाउंट जो आपके पास पैसा है वो हमारे पास रखना पड़ेगा, कुछ पैसा आपको अपने पास रखना पड़ेगा, ओके, जो लोन में आप नहीं दे सकते। तो जो पैसा बैंक को आरबीआई के पास रखना पड़ता है वो आपका सीआरआर, कैश रिजर्व रेशो, और जो पैसा बैंक को खुद के पास रखना पड़ता है, खुद के पास रखना पड़ता है और उसको लोन भी नहीं दे सकता उस पैसे से, उसको बोलेंगे एसएलआर, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो। अब जब ये एसएलआर को आरबीआई बोलेगी कि एसएलआर को या सीआरआर को बढ़ा दो, बढ़ा दो, यानी कि अपने पास ज़्यादा पैसा स्टोर करके रखो, वो वाला जो लोन में नहीं दोगे, तो जब ये पैसा ज़्यादा आ जाएगा जो लोन में नहीं देना, इसका मतलब लोन देने के लिए कम पैसा मार्केट में जाएगा, तो मार्केट में लिक्विडिटी क्या हो जाएगी, लिक्विडिटी कम हो जाएगी। आई बात समझ? लेकिन जब आरबीआई बोलेगी इसको रिड्यूस करो, यानी कम रखो, कम रखो, और इसका मतलब ये कि बैंक के पास लोन देने के लिए ज़्यादा पैसा होगा, तो बैंक के पास जब लोन देने के लिए ज़्यादा पैसा होगा, वो लोन ज़्यादा देगी, तो मार्केट में लिक्विडिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। ओके, उसके बाद question number 44, real national income increases in which of the following circumstances. आपकी नेशनल इनकम जो है इनमें से किस कंडीशन के अंदर बढ़ती है? चलो इसका जवाब जरा सोच समझ कर दो। क्वेश्चन नंबर 44, आपकी नेशनल इनकम बढ़ेगी। भाई नेशनल इनकम बढ़ेगी किस चीज़ से? हिंट दे देता हूँ। नेशनल इनकम क्या होती है? हमने जब नेशनल इनकम पढ़ा था, हमने पढ़ा था नेशनल इनकम क्या है। नेशनल इनकम आपकी है NNP, NNP at factor cost. जब आप एनएनपी को निकालते हो फैक्टर कॉस्ट पे, तो वो आपकी क्या होती है? नेशनल इनकम होती है। तो एनएनपी में कौन सी चीज़ आ गई? नेट नेशनल प्रोडक्ट, प्रोडक्ट आ गया ना, यानी कि प्रोडक्शन की बात हो रही है यहाँ पे। आप जितना ज़्यादा प्रोडक्शन करोगे आपकी उतनी ज़्यादा नेशनल इनकम बढ़ेगी। नेशनल इनकम के जितने भी एग्रीगेट्स पड़े थे, जीडीपी, जीएनपी, एनडीपी, एनएनपी, ये सारे, इन सब में एक चीज़ है, प्रोडक्शन। सब में क्या? Production. Okay, GDP monetary value of final goods and services produced in a financial year. तो कितना ज़्यादा प्रोडक्शन आपकी economy में हो रहा है वो आपकी नेशनल इनकम को डिसाइड करेगा। आई बात समझ? तो प्राइस भी डिसाइड नहीं करती, सेविंग भी डिसाइड नहीं करती, इन्फ्लेशन भी नहीं। When the product of goods, production of goods and services increases, जब प्रोडक्शन इंक्रीज होगा तो आपकी नेशनल इनकम इंक्रीज होगी। आई बात समझ? इंडिया जो है फिफ्थ लार्जेस्ट economy क्यों है? क्योंकि प्रोडक्शन ज़्यादा होता है। आई बात समझ? Question number 45, which one of the following are correct regarding Indian agriculture? Indian agriculture के बारे में इनमें से कौन सी चीज़ करेक्ट है? शाबाश, एक एक चीज़ को देखते हैं। हाईएस्ट एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइडर, ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि इनमें से कौन सा सेक्टर है जो सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करता है। जीडीपी का कंट्रीब्यूशन नहीं पूछा है, एम्प्लॉयमेंट जॉब्स प्रोवाइड करता है आपका। तो ये कौन सा है? ये आपका एग्रीकल्चर है। यस, एग्रीकल्चर में सबसे ज़्यादा आपको जॉब्स मिलती है। अब ये कौन सी जॉब्स होती है? गवर्नमेंट जॉब्स नहीं होती है। एक घर है, एक घर में दस लोग रहते हैं, दस के दस खेत में काम कर रहे हैं। आई बात समझ? तो इस तरह से इंडिया में एग्रीकल्चर में लोग ज़्यादा इंडल्ज हैं, ज़्यादा इन्वॉल्व हैं। ओके, उसके बाद augment economic growth, economic growth में मदद करता है। तो इकोनॉमिक ग्रोथ में एग्रीकल्चर मदद करता है, बिल्कुल इकोनॉमिक ग्रोथ में मदद करता है, फाइन। उसके बाद हाईएस्ट कंट्रीब्यूटर है जीडीपी का, जीडीपी में हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन। तो ये चीज़ क्या है? ये चीज़ गलत है, क्योंकि आपकी जीडीपी में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किसका है? जीडीपी में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है आपकी किस सेक्टर का? शाबाश, जीडीपी में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किस सेक्टर का है? Primary, secondary, tertiary. Tertiary sector आपका सर्विस सेक्टर, सर्विस सेक्टर का सबसे ज़्यादा है। स्टार्टिंग में जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ था तो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन प्राइमरी सेक्टर करता था, और आज कौन करता है? आज आपका टर्शरी सेक्टर करता है। तो पहली दो स्टेटमेंट्स ठीक हैं, राइट आंसर क्या होगा? Option D, one and two only.
Fine. Question number 46, in which market is commodity or product product differentiation. Product differentiation किस टाइप ऑफ मार्केट के अंदर देखने को मिलता है? तो ये टाइप ऑफ मार्केट सिस्टम में पढ़ा चुका हूँ ना, monopoly market, perfect competition market, ये सारी चीज़ें। तो प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन का मतलब ये है कि अलग अलग प्रोडक्ट्स देखने को मिलते हैं, कोई एक जैसा प्रोडक्ट नहीं होगा कि बिल्कुल एक ही चीज़ बिक रही है। प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, अलग अलग प्रोडक्ट्स देखने को मिलते हैं। शाबाश। देखो पहली स्टेटमेंट देखते हैं, परफेक्ट कंपटीशन। परफेक्ट कंपटीशन कहाँ पर होता है? जहाँ पर प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन नहीं होगा, जहाँ पर होमोजीनियस प्रोडक्ट्स होंगे। क्या? होमोजीनियस, होमोजीनियस का मतलब है बिल्कुल एक जैसे। होमोजीनियस प्रोडक्ट जहाँ पर होंगे वहाँ पे परफेक्ट कंपटीशन होगा। इसका मतलब क्या, मैं एक एग्जांपल देता हूँ। मान लो क्लास में बच्चे हैं, दस बच्चे हैं, दस बच्चे सारे इंटेलिजेंट है। क्या है? सारे इंटेलिजेंट है, एक से बढ़कर एक, सारे इंटेलिजेंट है। आई बात समझ? तो ये क्या है? होमोजीनियस है ना। होमोजीनियस का मतलब सारे इंटेलिजेंट है। तो वहाँ पे क्या होगा? परफेक्ट कंपटीशन होगा, बच्चों के बीच में परफेक्ट कंपटीशन। लेकिन एक क्लास है, एक बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है, एक बड़ा ही नालायक है, एक थोड़ा सा एवरेज है, एक थोड़ा एबो एवरेज है, एक थोड़ा बिलो एवरेज है। ओके, तो वहाँ पर क्या है? वहाँ पर परफेक्ट कंपटीशन देखने को नहीं मिलेगा। आई बात समझ? परफेक्ट कंपटीशन सिर्फ वहाँ पे देखने को मिलेगा जहाँ पे क्या होंगे, सारे एक जैसे होंगे, होमोजीनियस होंगे। ओके, तो यहाँ पर हमसे क्या पूछा? प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, सारे अलग अलग हैं, सारे अलग अलग हैं। ओके, तो परफेक्ट तो नहीं आएगा। मोनोपोली, मोनोपोली का मतलब होता है एक ही, सिर्फ एक का ही राज है मार्केट में, सिर्फ एक लोता है जो चीज़ें बेचता है, उस चीज़ को बेचता है। आई बात समझ? तो ये मोनोपोली भी नहीं आएगा। प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन जो है ये कहाँ पर आएगा फिर? इम्परफेक्ट कंपटीशन, जहाँ पर परफेक्ट नहीं इम्परफेक्ट कंपटीशन होगा, क्योंकि अलग अलग हैं, अलग अलग हैं, अब अलग अलग प्रोडक्ट्स बेचे जा रहे हैं, तो वहाँ पर परफेक्टली कंपटीशन हमें देखने को नहीं मिलेगा। वही क्लास वाली एग्जांपल माइंड में रखो, सारे बच्चे जो है उनका सबका आईक्यू अलग अलग है, तो कोई परफेक्ट कंपटीशन वहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, imperfect competition. Clear? Question number 47, which of the following statement is correct about India's national income? India की नेशनल इनकम के बारे में है, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? एक एक स्टेटमेंट देखते हैं। Percentage share of agriculture is higher than service. क्या एग्रीकल्चर सर्विस से ज़्यादा?
नेशनल इनकम में कंट्रीब्यूट करता है, तो गलत, सर्विस का ज़्यादा है। Percentage of industry is higher than agriculture, industry का एग्रीकल्चर से ज़्यादा है। तो क्या इंडस्ट्री जो है, इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर, यहाँ पर प्राइमरी सेकेंडरी सेक्टर नहीं पूछा है, इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर का पूछा है। तो दोनों में सबसे ज़्यादा किसका है, ये बता रहा है कि इंडस्ट्री जो है वो ज़्यादा करती है। शाबाश, इंडस्ट्री ज़्यादा करती है, एग्रीकल्चर ज़्यादा करती है। हम्म, शाबाश। Percentage share of industry is higher than agriculture, percentage share of service is higher than industry, percentage share of services, services का पूछा है वो इंडस्ट्री से ज़्यादा है, ठीक है ना, ये भी ठीक है। Okay, percentage share of services is higher than agriculture and industry put together. अब देखो ये स्टेटमेंट, क्या स्टेटमेंट सी, चलो स्टेटमेंट बी को रखो थोड़ी देर पे साइड पे, मान लो, चलो मान लो इसको, इसको रखो साइड पे। स्टेटमेंट सी को देखो, परसेंटेज शेयर ऑफ सर्विसेज, ध्यान से देखना, सर्विसेज का शेयर इंडस्ट्री से ज़्यादा है, बिल्कुल सर्विसेज का शेयर तो सबसे ज़्यादा है, है ना। तो मोस्टली एस्पिरेंट्स क्या काम करेंगे, इसके साथ चले जाएंगे कि सर्विसेज का तो सबसे ज़्यादा है तो इंडस्ट्री से भी ज़्यादा हो जाएगा, ओके, तो इसके साथ चले जाएंगे। बट यहाँ पर देखो स्टेटमेंट डी क्या है, परसेंटेज शेयर ऑफ सर्विसेज, जो सर्विसेज का शेयर है वो किससे ज़्यादा है, एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्री टुगेदर, यानी एक तरफ से सर्विसेज डालो, सर्विसेज की वैल्यू ज़्यादा आएगी अगर दूसरी तरफ से एग्रीकल्चर प्लस इंडस्ट्रीज दोनों को मिलाकर डालोगे, तो ये स्टेटमेंट ठीक है। तो इनमें से आपको क्या चूज करना, जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आएगा, मोस्ट अप्रोप्रिएट। हालांकि आप स्टेटमेंट सी देखो, ओके, स्टेटमेंट बी भी डिपेंड करता है, इंडस्ट्री अगर आगे चली गई, कुछ जगहों पे ये भी है कि इंडस्ट्री का जो है एग्रीकल्चर से ज़्यादा शेयर है, ओके, सर्विसेज का तो ऑब्वियसली इंडस्ट्री से आपका ज़्यादा शेयर है। मोस्ट अप्रोप्रिएट जो स्टेटमेंट होगी, सबसे स्ट्रॉन्ग जो स्टेटमेंट होगी, ऐसे क्वेश्चंस में इसको चूज करना होता है। आई बात समझ? तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ऑप्शन डी आपका सही जवाब होगा। क्लियर? और यही इसका सही जवाब है। When too much money is chasing too few good, this situation is called. Too much money chasing too few goods. Too much money के आपके पास पैसा ज़्यादा है, पैसा ज़्यादा है यानी डिमांड ज़्यादा है, लेकिन चीज़ें कम है, डिमांड ज़्यादा है सप्लाई कम है। तो जब डिमांड ज़्यादा होगी सप्लाई कम होगी, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, ऐसी सिचुएशन में इन्फ्लेशन होगा, महंगाई हो जाएगी। Okay, question number 49, one of the main factors that lead to rapid expansion of Indian exports. तो किस चीज़ की वजह से आपके इंडिया के एक्सपोर्ट्स बढ़ गए या बढ़ सकते हैं या बढ़ गए? ओके, इंडिया के एक्सपोर्ट्स, शाबाश। देखो जरा ऑप्शंस को ध्यान से देखो, ये सारे ऑप्शंस ठीक लग रहे होंगे। मोस्ट अप्रोप्रिएट चूज करो, मोस्ट अप्रोप्रिएट। मुझे एक बात है, एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना है, इम्पोजिशन आप इंपोर्ट ड्यूटीज, इंपोर्ट ड्यूटीज आप बढ़ाओगे यानी इंपोर्ट्स के ऊपर टैक्स लगाओगे, तो जब इंपोर्ट्स के ऊपर टैक्स लगाओगे इंपोर्ट्स क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। ओके, उसके बाद क्या बताता है, लिबरलाइजेशन ऑफ economy. economy को लिबरलाइज करोगे तो economy को भी अगर आप लिबरलाइज करोगे उसमें एक कहीं ना कहीं ये फैक्टर भी निकल कर आएगा कि आप अपने एक्सपोर्ट्स को बढ़ाओगे। ओके, ऑल्दो डायरेक्टली लिबरलाइजेशन का इंपैक्ट जो है एक्सपोर्ट्स पे देखने को नहीं मिलता, बट मान लो। ओके, फिर उसके बाद रिसेशन, बाकी कंट्रीज में रिसेशन चल रहा है, तो बाकी कंट्रीज में अगर रिसेशन चल रहा है, मुझे एक बात बताओ, तो क्या बाकी कंट्रीज में रिसेशन चल रहा है वो एक्सपोर्ट्स वो इंपोर्ट्स और करेंगे? मान लो आपकी कंट्री में रिसेशन चल रहा है तो इंपोर्ट क्या करोगे, इंपोर्ट कम करोगे फिर, है ना। तो किसी और कंट्री में अगर रिसेशन चल रहा है तो वो इंपोर्ट करेंगे नहीं, तो हम उनको एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। फिर क्या, डाइवर्सिफिकेशन ऑफ एक्सपोर्ट्स, सबसे अप्रोप्रिएट जवाब। अगर आप अपने एक्सपोर्ट्स को क्या करोगे, डाइवर्सिफाई करोगे। अगर आप सिर्फ एक चीज़ बेच रहे हो, सिर्फ एक चीज़ बेच रहे हो, तो आपके एक्सपोर्ट ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे। एक्सपेंशन पूछा है ना, तो आपको क्या करना पड़ेगा, अलग अलग प्रोडक्ट्स डाइवर्सिफिकेशन करनी पड़ेगी अपने प्रोडक्ट्स की। अलग अलग प्रोडक्ट्स बनाकर अलग अलग मार्केट्स में बेच दो। जिस मार्केट की जो रिक्वायरमेंट है, जो डिमांड है, उस हिसाब से वहां पे सेल करो। जिस तरह चाइना करता है, वो क्या काम करता है, डाइवर्सिफिकेशन ऑफ एक्सपोर्ट्स। लगभग लगभग हर चीज़ चाइना बनाता है, बच्चों के खिलौनों से लेकर बच्चों के खिलौनों से लेकर मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, हर एक चीज़ चाइना बना रहा है। डाइवर्सिफिकेशन एक्सपोर्ट्स की। ओके, उसके बाद question number fifty, knowledge, technical skill, education, ये सारी चीज़ें जो है इनको किस कैटेगरी में इंक्लूड किया जाता है? Social overhead capital, human capital, tangible physical capital, working capital. शाबाश। नॉलेज, टेक्निकल स्किल, एजुकेशन, बहुत आसान चीज़ है। ओके, एक काम करना, कमेंट सेक्शन में या लाइव चैट में नहीं, वहाँ कमेंट सेक्शन में मैं बाद में पढ़ूंगा, कमेंट सेक्शन में जवाब देना। ओके, आज के लिए इतना काफ़ी है, आज के लिए इतना काफ़ी है। बाकी जिसको कोई भी क्यूरी होगी, कोई भी डाउट होगा, यहाँ पे मुझे मैसेज कर देना। Okay, I will address your doubts. ठीक है, so this was all about today. Thank you so much, bye bye and take care.